हमारे दो आइस लाब्स आ गए आजै हैं अब मैं ये दोनों रोप्स पहले आइस लाब पे पलेस कर दूंगा अब हम इस पे दूसरा आइस लाब पलेस कर देंगे जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने इन रोप्स को अफ़र वाले स्लाब्स से टाई नहीं किया है इस ओपन उपरवाला आइस ब्लॉक मेल्ट होके रोप के थुरू नीचे वाले ब्लॉक से चिपक जाएगा and in theory हम इस रोप के थुरू इन दोनों ब्लॉक्स को उठा पाएंगे इसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा तो हम थोड़ी देर रुखते हैं वाँ, तो देखा आपने कैसे नीचे का आइस क्यूब उपर वाले आइस क्यूब से चिपका रहा थुरू रोप और वो भी इती देर था so because of the rope, we were able to lift both the ice cubes hey, now let's take it to the next level ice versus ice मैंने दो slabs of ice को एक दूसरे के उपर रख दिया है with these wires passing through which are then tied to a wooden frame अब देखने की बात यह है कि उपर वाला ice block नीचे वाले ice block को उठा सकता है कि नहीं Crash, are you ready? Okay वाँ, can you see this? यह दोनों block जमीन से उठ गए है उपर वाला block ने नीचे वाले block को चुपा दिया है अपने साथ हमने मोदेन two hundred kgs उठाया है just by using the property of ice to be able to stick together